प्रणामिया कोई पंच्चे साथ हो गया कोई आफसे दो whippingаш तरहें चलिए मैं आपको उपाय Bei बताता हूँ काफी लोग बोलने में संकोच करते हैं लेकिन ये 15 से और 25-30 साल तक के लोगों की बहुत बड़ी समस्या है और अविवाहित लोगों की भी बहुत बड़ी समस्या है और कई बार तो जो इस अध्यात्म मार्ग परा जाते हैं सन्या से आदियों उनके लिए भी एक समस्या होते हैं लेकिन बोलते हैं हमारे हाँ पर ब पहुला चौण खाने मात्र से ही ये स्वप्न दोश की नाइजफाल की समस्या से छुटकारा मिल जाता है फिर भी किसी को ज्यादा समस्या है तो इसमें शतावर चौण बेटियों को चाहे वो ओवर ब्लीडिंग है चाहे वो लिकोरिया है बेटियों के लिए वैसे शीशम के पत्ते और नाकेशर आदी ओवर ब्लीडिंग में और उनको अशोकारिष्ट आदी दूसरी ओशदिया भी हम बताते हैं लेकिन बहनों को भी जिन उसको अंग्रेजिम वाइड डिस चार्ज बोलते हैं और इधर पुर्षों को जिसको सौपन दोश बोलते हैं नाइटफाल बो दूद के साथ यदि किसी की कफ प्रकृती है या वाद प्रकृती है सर्दी बहुत लगती है मसल्स में पेन आधी रहता है तो थोड़े गुन-गुने दूद से भी ले सकते हैं वैसी जिनको नाइटफाल रहता है उनको हम गरम दूद पेने की मना ही करते हैं एक एक भी बोलते हैं गिलोई आप सबको पता ही है गुखरू एक छोटा दाना होता है और आउला इसका भी पाउडर एक एक चम्मज सुबह साम देने से इस रोग में लाब मिलता है जहां तक अब इसकी कारण है अलग-अलग जैसे किसी की बहुत पित्त प्रकृती है बहुत गरम हैं शरीर के अंदर उनको ये समस्या बहुत जादा रहती है इसके निवारण के लिए एलिवेरा और आउला ये सुबह खाली पेट पीने से इस समस्या से छुटकारा मिल जाता है फिर इसमें बड़ी भूमिका रहती है रात को ज़्यादा खाना ना खाएं रात को सोते समय भगवत चिंतन करें ओंकार या गाहित्री का जब करके सोयें ठंडे पानी से हाथ मो धो करके अभी सर्दी है तो थोड़े से गुनकुने पानी से धोलें हाथ मुध हो करके शैन करें तो इस रोग से छुटकारा मिल जाता है यह कोई बड़ी बात नहीं है हाँ जिनकी कफ प्रक्रती है जिनकी वात प्रक्रती है वो चंदर प्रभावटी पुरुष और महिलाओं को जिनको वाइड डिसाज के प्रोब्रमो इस्त्री रसाइन एक एक गोली का सेवन करते हैं तो उनको इस समस्या से छुटकारा मिल जाता है क्योंकि यह काफी बड़ी समस्या है लोग इसको छिपाते हैं इसलिए सामनने भासा में इनको गुठत रोग बोलते है और योन रोगों के संदर्व हमें जिसको अंगरीज में सेक्सल डिसोर्डरस भी बोलते हैं काफी बड़ा विकृत रूप ले ले लेते हैं तो उनके ल समाधान बता दिया